भारती वायू सेना के वाइस चीफ एर मार्शल राकेश कुमार सिंग बधोरिया ने गुरुबार को फ्रांस में जल्द भारत आने वाले लड़ाको विमान राफैल में उडान भरी। उन्होंने कहा कि लड़ाको विमान राफैल देश की सेना के लिए बहत एहम साबित होगा। उन्होंने यह भी कहा कि एक बार इस विमान के वायू सेना में शामिल होते ही राफैल और सुखोई की जोड़ी दुश्मूनों का तनाव वड़ाने की काम करेगी। राफैल में उड काफी सुखद अनुभव था और यहां से हमें काफी कुछ सीखने को मिला है अनुने यह भी कहा कि राफैल को वायू सेना के बेड़े में शामिल होने के बाद हम इसका शानदार प्रयोग कर सकेंगे हम यह भी देखेंगे कि सेना में शामिल लड़ा को विमान सुखोई 30 के सकेगे वायस चीफ एर मार्शल ने कहा कि एक बाद सुखोई और राफैल सीना के बेड़े में शामिल हो जाए इसके बाद दुश्मिनों को वकात में रहना होगा दोनों फाइटर जेट एक साथ ऑपरेड होना शुरू हो जाएं तो फिर पाकिस्तान दोबारा अपनी नाप पाक हरकत नहीं कर पाएगा उन्होंने आगे यह भी का कि राफैल में जिस तरह की तक्नीक और हत्यारों के इस्तमाल किया गया है वे भारत के लिए प्लानिंग के नजरिये से एक गेम चेंजर साबित होंगे हम जिस तरह के आकरामक मिशनों और आने वाले समय में यूद के के लिए प्लानिंग करना चाहते हैं उसके हिसाब से तक्नीक और हत्यार बिल्कुत उप्युक्त हैं अगर आप हमारी वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज बंजाबकेसरी.com को लाइक करें और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब प कर दो दो